नमसकार दोस्तों, वैदिकों मेमोरीस में आपका सागत है दोस्तों, तन और मन को जगाने की असली ताकत हमारे खुद के अंदर ही होती है बस हम इस ताकत को आलस और लापरवाई में सुला देते हैं अगर हम इसे जगा दें और आलस छोड़ दें तो हम सहत मन बन सकते हैं एक अच्छी दोड पुरे शरीर के लिए टौने की तरह होती है दोडने के दोरान शरीर से बीटा एंड़ाफरिन नमक रसायन का इस्तराव होता है यह हम इनसानों को फील गुड कराने वाला रसायन है डोक्टों का कहना है कि दोडना ना केवल तनाव मुक्त करता है बलिक दर्द निवारक की तरह भी काम करता है दोडने, जोगिंग, तेज चलने और चलने के स्वास्थेगत सायदों को लेकर किताब लिखने वाले नारायन मेदुरी कहते हैं कि दोडने या चलने जैसी शारिरिक गतिविदियों के कारण मस्तिक से जो रसायन निकलता है वे एंटी डिप्रिजन्ट की तरह काम करता है मनोवग्यनिक भी मानते हैं कि दोडने से आप अच्चा महसूस करते हैं नेमित रूप से दोडना आपको अच्चा महसूस कराएगा क्योंकि यह आपके शरीर को स्वस्थ बनाने में मदद करता है World Health Organization के मताबिक दुनिया में कोई शरीरिक गतिविधी ने करने से पैदा होने वाली बिमारियों के कारण सबसे ज़्यादा मोते हो रही है इन बिमारियों में रक चाप शुगर वे मोटापा मुख्य रूप से है इन से कहीं अधिक आसान बचाव का तरीका है दोड़ना या तेज चलना दोस्तों अध्यानों में यह पाया गया है कि दिल की सिहत के लिए चलने से ज़्यादा होता है यानि अगर आपका मुख्य जोर वजन घटाने पर है तो दोड़ियों और अगर दिल का मामला है तो तेज चलना अच्छा है दोड़ने से पेट में एक एंजाइम पेप्टाइड वाई ज्यादा बनता है और अराम के आदी राजा नवाब सेर खत्म होने से पहले ही सरदार पटेल की शेतों पर भारत में विल्ले के लिए मानम जाते थे दोस्तों दोड़ने को लेकर ओशो की दिल चल्प सला यह है कि सुबह सड़क पर दोड़ना शुरू करो आदा मील से शुरू करो और फिर एक मील करो और अन्थै कम से कम तीन मील तक आ जाओ दोड़ते समय पूरे शरीर का उप्योग करो ऐसे मत दोड़ो जैसे की कसे कपड़े पहने वे हो चोटे बच्चे की तरह दोडो, पूरे शरीर का कम हाथों और पैरों का उप्योग करो और दोडो, पीड से गहरी सांस लो, फिर किसी व्रक्ष के नीचे बैट जाओ, विश्राम करो, पसीना बहने दो और शीतल हवा लगने दो, शांत अनुभव करो, यह बहुत गहन रूप स सहयोगी होगा